हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए गर्मी के मौसम में ठंडी ठंडी मैंगो मस्तानी आइसक्रीम की रेसिपी, जो पाँच मिनट में ही बनके तैयार हो जाती है। बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो चलिए हम ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। ठंडी ठंडी सी मैंगो मस्तानी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पका हुआ आम लेना है। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा टाइट है, मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था बहुत ही अच्छे तरीके से। हमें एकदम से टाइट वाला ही आम चाहिए। यहाँ पे देखिए हमने एक बड़ा साइज का पका हुआ आम लिया है। अब इसे हम चाकू से सबसे पहले कट करते हैं। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो सबसे पहले हम आम को जो है इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे। तो हमें इस तरह से बॉक्स वाला जो है इसमें कट कर लेना है। ये ना बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन भी बनके तैयार हो जाती है, इस तरह से आप देख सकते हैं। ये हमारी जो है पीसेस जो है कट के तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब इसे ना हम एक चम्मच से जो है सभी आम को बाहर निकाल लेते हैं प्लेट में अच्छे से। और ये देखिए एक आम को हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो चलिए अब हम मैंगो मस्तानी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक बड़ा वाला मिक्सिंग जार लिया है। अब जितने भी आम को हमने कट किया है सभी आम को हमें मिक्सिंग जार में डाल देना है। अगर आपके पास जूसर है तो आप उसमें भी डाल के इसकी प्योरी बना सकते हैं। इस तरह से मेरे पास नहीं था तो मैं मिक्सिंग में ही डाल के बनाऊंगी। अब इसमें हमें ना चार छोटे चम्मच से इसमें चीनी डाल देना है। वैसे भी आम जो है वो मीठा है तो आइसक्रीम हल्की मीठी अच्छी लगती है। हमने चार चम्मच इसमें चीनी डाल दी है। यहाँ पर हमने देखिए एक चम्मच दूध की फ्रेश मलाई लेना है, इसे हम डाल देते हैं। अब यहाँ पे हमने एक ग्लास में दूध लिया है जिसमें से हमने आधा ग्लास दूध मिक्सिंग में डाल देना है। अब इसका हम ढक्कन लगा देते हैं और इसकी ना हमें एक बहुत ही बारीक सी प्यूरी बना के तैयार कर लेना है। मिक्सिंग को जो है बीच में रोक रोक के उसे हम तीन से चार बार चलाएंगे तो इस तरह से बहुत ही बारीक हमारी प्यूरी जो है वो बनके तैयार हो जाएगी, जिसमें कोई लम्स नहीं होना चाहिए। एकदम से बारीक हमें इसे जो है प्यूरी बना के तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह से बहुत ही ज़्यादा ये थिक एकदम से क्रीमी हमारी प्यूरी बनके तैयार है। तो चलिए अब हम आइसक्रीम को रखते हैं सेट करने के लिए।
अब यहाँ पर देखिए हमने आइसक्रीम को सेट करने के लिए छोटी छोटी सी प्लास्टिक की कटोरी ली है। इसमें क्या होता है, आइसक्रीम बहुत ही जल्दी से सेट हो जाती है क्योंकि ये एकदम से हल्की होती है। अब जो हमने मैंगो मस्तानी आइसक्रीम बनाई है, एक एक चम्मच करके हमें कटोरी में डाल देना है। बहुत ही अच्छे तरीके से कटोरी को पूरा नहीं भरना है। ऐसे ही करके हमें जो है पांच कटोरी मैंने ली है, तो पांचों कटोरी में हम जो है आइसक्रीम को बहुत ही अच्छे तरीके से सेट करने के लिए रख देंगे। आइसक्रीम को हमने छोटे छोटे कटोरी में बहुत ही अच्छी तरीके से निकाल लिया है। अब बारी आती है हमें इसे फ्रीज़र में डालने के लिए। बस आइसक्रीम हमारी बनके तैयार हो गई है पाँच मिनट में, तो इसे हम सबसे पहले रख देते हैं ठंडा करने के लिए। एक घंटे के बाद हम फ्रीजर से आइसक्रीम को बाहर निकाल रहे हैं और ये देखिए आइसक्रीम हमारी बहुत ही ज़्यादा ठंडी और जो है बहुत ही अच्छे तरीके से कटोरी में सेट हो गई है। तो अब बारी आती है इसे खाने के लिए। तो सबसे पहले हम इसे सजा देते हैं। यहाँ पे हमने कुछ काजू बादाम को इस तरह से कट करके आइसक्रीम के ऊपर डाल देना है। अगर आपके पास टूटी फ्रूटी है तो वो भी डाल सकते हैं। बस इसी तरह से सभी आइसक्रीम को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से सजा देना है और ये हमारी मैंगो मस्तानी आइसक्रीम बनके तैयार हो गई है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। आप सब भी इस मैंगो मस्तानी को गर्मी के मौसम में एक बार ज़रूर ट्राई करें। पाँच मिनट में बहुत ही जल्दी से ये बनके तैयार हो जाती है। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आप सबको कैसे लगी। मेरी वीडियोस को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। Thank you.